Jai Hind to all defense officers, future defense officers. Obviously, if you will work hard, then definitely a day will come when two stars, naval stripes और एयर फोर्स, इंडियन एयरफोर्स की स्ट्राइप्स आपके कंधे पर होंगी, है ना। तो जुड़िए हमारे साथ इसी सीरीज में। एक बार फिर से आपका स्वागत है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज में। कम्युनिटी पर आपको क्वेश्चन मिला होगा जो कि NDA प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और आया हुआ है NDA सेकंड 2012 के सेट ए का क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन आप देखकर पहचान गए होंगे, स्पॉटिंग एरर्स का क्वेश्चन है। आई हैव सीन हिम, मैंने उसको देखा है, going to the theatre, theatre में जाते हुए, विद हिज फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के साथ, येस्टरडे इवनिंग, पिछली, यानी कि येस्टरडे पिछली शाम, पिछली शाम जो बीता हुआ दिन है उस शाम को मैंने देखा है। तो आपको एक छोटा सा डिफरेंस बताऊंगा कि भाई क्या डिफरेंस है आ, हाला, आ, आखिर में प्रेजेंट परफेक्ट और पास्ट इंडेफिनिट में। तो अगर आपने रूल्स पढ़े हैं तो आपको पता होगा कि प्रेजेंट परफेक्ट भी नियर पास्ट ही होता है, क्योंकि मैं अगर बोल रहा हूं मैं खाना खा चुका हूं तो खाना तो मैंने खा लिया, I have eaten the food. But अगर मैं बोलूं मैंने खाना कल खाया था तो मैं बोलूंगा I ate the food yesterday. तो ऐसा क्या डिफरेंस हो गया कि कल मेंशन करते ही सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट में हो गया। तो यही इन दोनों सेंटेंसेस के टेंसेस के बीच में डिफरेंस होता है, वो होता है पास्ट का टाइम। पास्ट का टाइम एक डिफरेंस होता है, तो उसी से यहां पर एरर आई है। सेंटेंस लिखा हुआ है यहां पर हैव सीन, यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट में सेंटेंस को बनाया हुआ है। पहचाना कैसे मैंने ये, क्योंकि हैज हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म अगर मिल जाए तो सेंटेंस क्या होगा, प्रेजेंट परफेक्ट। बट यहां पर जैसे ही मैंने सी पार्ट में नजर डाली, यहां पर लिखा हुआ था येस्टरडे इवनिंग, यानी कि येस्टरडे कैसा टाइम है, पास्ट का टाइम है। प्रेजेंट परफेक्ट में हमें कभी भी नहीं पता चलता कि वो काम कब हुआ था। पास्ट इंडेफिनिट में हमें हमेशा पता होना होना चाहिए कि वो काम कब हुआ था, टाइम मेंशन होना चाहिए। तो क्योंकि यहां पर टाइम मेंशन है इसलिए सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट में नहीं बन सकता। हैव सीन को हम काट देंगे और इस हैव सीन की जगह हम लिख देंगे I saw him, I saw him going to the theatre with his friends yesterday evening. Saw क्यों किया? क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट में वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज किया जाता है और सी की सेकंड फॉर्म होती है सो, है ना। तो इसी तरह के रूल्स को रिवाइज कराने के लिए और इसी तरह के क्वेश्चन से आपको यूज टू कराने के लिए मैं यहां पर हूं इस सीरीज में। तो फॉलो करने के लिए सीरीज को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए The Tutors Academy के चैनल को, अगर आपने अभी तक नहीं किया है। मिलेंगे एक और शानदार क्वेश्चन में अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।